Hello Class 1st students, आज हम आपकी EVS की class start करने जा रहे हैं, जिसके लिए आप सभी अपने EVS के notes का page number 9, 10 और 11 ले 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 जे, page number 9, 10, 11 पर आपको अपना chapter 8 with exercise completely मल जाएगा, जिन बच्चों के पास notes available हैं, वो notes में इसे complete कर सकते हैं, जिन बच्चों के पास books available हैं, वो उसे books में भी complete कर सकत हैं, तो आई हम आपका chapter start करते हैं, class 1st की EVS subject में chapter 8 है, types of houses, यहने की मकानों के प्रकार, a house is a place where we live, मकान यह रहने का इस्थान एक वो है, जहां पर हम सभी रहते हैं, the house we live in is our home, और जहां हम रहते हैं, उस इस्थान को घर कहा जाता है, और जहां होते हैं, यहने की मकान होते हैं, वो कई प्रकार की होती हैं, there are big houses and small houses, कुछ big house होते हैं, और कुछ small houses होते हैं, कुछ बहुत बड़े होते हैं, तो कुछ छोटे होते हैं, houses are कच्चा और पक्का और इसी के साथ में, वो कच्चा हाउस और पक्का हाउस, इस ट्रेंडी में भी ने टू पार्ट्स में डिवाइट किया हुआ है, कच्चा हाउस होता है, वो मड़ और स्ट्रॉ से बनता है, और पक्का हाउस जो होता है, वो ब्रीक्स और सिमेंट से बनाया जाता है, some houses are built on top of one another, कुछ हाउस जो होते हैं, वो एक के उपर एक बनाया जाते हैं, they are called flats and apartments, जिनने flats और apartments कहा जाता है, we should keep our house neat and clean, a house has many rooms, और इसी के साथ में एक घर में या एक मकान में बहुत ही सारे कमरे होते हैं, every room has a special name और इसी के साथ में हर कमरे का एक special name होता है, यहने कि हर कमरे को उसमें किये जाने वाले काम के अनुसार एक अलग नाम दिया जाता है, जिसमें से first आपको यहाँ पर दिया हुआ है kitchen, we cook food in the kitchen, आपने देखा होगा सभी के घरों में kitchen होता है, जहां पर we cook food, यहने कि हम खाना बनाते हैं, second dining room, we eat food in the dining room, और dining room जहां पर सभी बैट कर खाना खाते हैं, उसे dining room कहा जाता है, next study room, we read books in the study room, study room में बैट कर पढ़ाई की जाती है, हम बैट कर पढ़ाई करते हैं, किताबे पढ़ सकते हैं, उसे study room कहते हैं, next bedroom, we sleep in the bedroom, हम सभी bedroom में सोते हैं, यहने कि जो जिस कक्ष में हम सोते हैं, जिस कमरे में हम सोते हैं, उसे bedroom कहा जाता है Next, drawing room We sit and talk to our friends in the drawing room और हम बैठते हैं, अपने friendों से बात करते हैं अगर हमारे relatives भी आते हैं तो हम उन्हें उन्ही room में रोकते हैं बाते करते हैं वो उस room को drawing room कहा जाता है Next, bathroom We take bath in the bathroom और हम bathroom में नहाते हैं जिस स्थान पर हम नहाते हैं, उसे bathroom कहा जाता है तो इस तरीके से हमने यहाँ पर types of houses पड़ें Simply, हम जहां रहते हैं, उसे home या घर कहा जाता है जो हमारे घर होते हैं या houses होते हैं, वो कई types के होते हैं वो big house या small house होते हैं यानि कि बड़े और छोटे होते हैं चूट, keep our house, neat and clean हमें हमारे घर को साथ स्वक्षे रखना चाहिए A house has many rooms हमारे घरों में बहुत सारे कमरे होते हैं जहां खाना बनाते हैं उसे kitchen जहां हम खाना खाते हैं उसे dining room पड़ाई करने के स्थान को study room सोने के room को bedroom जहां पर हम हमारे friends और relatives को बठाते हैं बाते करते हैं वो है drawing room और नहाने के स्थान को bathroom कहा जाता है